आइलैंड स्थल खंड के ऐसे भाग होते हैं जिनके चारों ओर जल का विस्तार पाया जाता है। आकार में द्वीप छोटे भी हो सकते हैं, बड़े भी हो सकते हैं। इनका आकार कुछ वर्ग मीटर से लेकर हजारों वर्ग किलोमीटर तक पाया जाता है। आज हम आपको दुनिया कुछ खतरनाक आइलैंड के बारे में बताने वाला हूँ। Number 1, snake island Brazil. Snake island Brazil के साओ पाउलो प्रांत की समुद्री सीमा से 33 किलोमीटर दूर स्थित इस आइलैंड का नाम इल्ला दे इक्वेमाडा ग्रैंड है। इस खतरनाक आइलैंड को स्नेक आइलैंड के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर सांपों की संख्या इतनी अधिक है कि हर एक वर्ग मीटर में 5 से 7 सांप रहते हैं। यहाँ पर 4000 प्रकार के सांप पाए जाते हैं। इस आइलैंड का क्षेत्र 4,30,000 वर्ग मीटर का है। इस आइलैंड पर करीब 20 लाख पीट वाइपर प्रजाति के जहरीले सांप पाए जाते हैं। इन सांपों की गिनती विश्व के सबसे जहरीले सांपों में होती है। Number 2, Reunion island Africa. Reunion island Africa में स्थित एक द्वीप है। यह हिंद महासागर में मैडागास्कर के पूर्व में 200 किलोमीटर और मॉरिशस के दक्षिण में स्थित है। यह द्वीप अफ्रीका का लोकप्रिय पर्यटन स्थल भी है, लेकिन इस 40 मील लंबे आइलैंड में शार्कों की मौजूदगी चिंता का विषय है। शार्कों ने 2011 और 15 के बीच 17 हमले किए हैं, जिनमें 7 लोग मारे गए। पिछले कुछ सालों से यहाँ शार्कों द्वारा हमला करने के मामलों में 13% की बढ़ोतरी हुई है। Number 3, Poveglia island Italy. Italy में एक ऐसा द्वीप है जिसे आइलैंड ऑफ डेथ के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि यहाँ जाने वाले लोगों को जिंदा लौट कर आ पाना मुश्किल है। इस आइलैंड से जुड़ी हुई एक खौफनाक कहानी है। कहा जाता है कि सैकड़ों साल पहले इस आइलैंड पर प्लेग के मरीजों को लाकर मरने के लिए छोड़ दिया जाता था। बाद में ब्लैक डेथ यानी काला बुखार के समय भी इस आइलैंड का इस्तेमाल किया गया। जो लोग मर जाते थे उन्हें ही दफना दिया जाता था। बाद में मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए लगभग 1,60,000 बीमार लोगों को जिंदा जला दिया गया। इसके बाद से लोग इस जगह को भूतहा मानने लगे हैं और यह आइलैंड पूरी तरह से वीरान हो गया है। Number 4, Gruinard island Scotland. Scotland के ग्रुइनार्ड की खाड़ी में बसा एक छोटा सा द्वीप है। ये आइलैंड करीब 2 किलोमीटर लंबा और 1 किलोमीटर चौड़ा है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन ने इस आइलैंड पर एंथ्रेक्स नाम के जहरीले गैस का परीक्षण किया था, जिसकी वजह से यहाँ जाना खतरनाक है। इस गैस के चपेट में आने पर पहले हल्का बुखार आता है, थोड़े समय बाद आंतरिक रक्त स्राव की वजह से इंसान की मौत हो जाती है। इस गैस की सबसे खतरनाक बात यह है कि इसका असर किसी भी जगह पर कई सालों तक रहता है। Number 5, Saba island. Saba island कैरिबियाई समुद्र के बीच मौजूद है। साबा आइलैंड की खूबसूरती देखने लायक है। 13 स्क्वायर किलोमीटर में बसे इस छोटे आइलैंड पर मात्र 2000 लोग रहते हैं। समुद्री तूफान के कारण यह जगह बहुत ही खतरनाक है। सन 1997 के बाद यहाँ भूकंप के झटके काफी बढ़ गए हैं। यहाँ की जमीन कभी भी डोलने लगती है। इस वजह से माना जाता है कि आइलैंड में कभी भयंकर ज्वालामुखी विस्फोट हो सकता है। तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो comment बॉक्स में जरूर बताएं, और वीडियो जरा से भी अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना यार, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ।